Hello guys, welcome to our YouTube channel the online education point. The online education point में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ। वो टॉपिक का नाम है Vitamin and Its Deficiency, ठीक ना। Vitamin and its its deficiency के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। ये आपके जो एसएससी जीडी का है एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो, एसएससी जीडी ले ले, रेलवे ले ले, आपको एमटीएस ले ले, डीआरडीओ सेप्टम ले ले, डीआरडीओ एमटीएस, ये सभी एग्जाम में आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक। तो इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए कि Vitamin क्या होता है, किस तरह से Vitamin को डिवाइड किया गया है, इसका डिफिशियंसी क्या है, इसके अधिक एक्सेस में अगर कोई Vitamin हमारे शरीर में मौजूद हो तो उससे क्या, उसके क्या लक्षण है, उससे होने वाले रोग, उस Vitamin कहाँ से, वो Vitamin कहाँ से मिलता है, उसका स्रोत क्या है, उसका सोर्स क्या है, ये आपको मालूम होना चाहिए और इसी से आपका एग्जाम में पूछता है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है Vitamin and Its Deficiency, ठीक। और पहले देखेंगे कि Vitamin की खोज किसने की, किसके द्वारा खोज की, किस तरह को Vitamin को किस किस ग्रुप में बांटा गया है, किस तरह से बांटा गया है, ये आपको पढ़ना होगा। और ज़्यादा डिटेल में नहीं, शॉर्टकट में पढ़ेंगे और इतना पढ़ेंगे कि आपके एग्जाम में यूजफुल हो, ठीक है ना, लेंदी तरीके से नहीं पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और, और इस pdf के लिए आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक। तो आज का टॉपिक है Vitamin and Its Deficiency, ठीक। Vitamin और उससे होने वाले रोग, ठीक है ना, उसके होने वाले कमी से होने वाले रोग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक। सबसे पहले जो Vitamins है, इनके Vitamins का नाम रखा गया था किसके द्वारा, सी फंक, एक व्यक्ति है जिनका नाम है सी फंक, ठीक ना, उनके द्वारा Vitamin का नाम रखा गया था कब, तो 1912 में, ठीक। कब रखा गया था, तो 1912 में सी फंक द्वारा रखा गया था, ठीक। ये आपका Vitamin का शॉर्ट और कंप्लीट नॉलेज है Vitamin के बारे में कि मैंने इस किस तक कौन इसका नाम रखा था या नोमी, इसका नोमेनक्लेचर किसके द्वारा हुआ था। तो ये आपका उस व्यक्ति का नाम है सी फंक, जो Vitamin के बारे में पहली बार नॉलेज किए थे, ठीक ना। और आपके Vitamin दो तरह के होते हैं, जो आपके Vitamin हैं ये आपके दो तरह के Vitamin होते हैं, ठीक। तो Vitamin को दो तरह से इसलिए, एक Vitamin होता है जो फैट सोल्यूबल यानी वसा, फैट यानी होता है में, फैट यानी वसा, आप नोट कर लीजिए, फैट यानी वसा, ठीक है। फैट सोल्यूबल, फैट सोल्यूबल कहने का अर्थ है जो Vitamin फैट में डिजॉल्व हो जाए उसी को फैट सोल्यूबल Vitamin बोलते हैं, ठीक ना। है वाटर सोल्यूबल, दूसरा Vitamin है वाटर सोलूबल, ठीक। पहला Vitamin है फैट सोलूबल और दूसरा Vitamin है वाटर सोलूबल। Vitamin को दो भागों में बांटा गया है, कौन कौन? फैट सोलूबल Vitamin में, दूसरा Water Soluble Vitamin में। जो फैट सोलूबल Vitamin है उनको किस तरह से याद करना है आपको यहाँ पर मालूम होगा। लिखा गया है K E D, vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A. K E D A आपका जो फैट सोलूबल Vitamins है उनका नाम है K E D, vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A आपका फैट सोलूबल हुआ, फैट सोलूबल है, ठीक ना। यानी ये Vitamin जो है आपके फैट में डिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक ना, तो इसलिए इनको फैट सोलूबल में रखा गया है। और इसको याद करने का तरीका, आप कीड़ा पढ़ की, कीड़ा पढ़िए, ठीक ना, कीड़ा, ठीक ना। यहाँ पर लिखा हुआ है कीड़ा, लेकिन आप पढ़िए इसको कीड़ा, ठीक, कीड़ा, ठीक ना। आप जब इसको कीड़ा पढ़िएगा तो के ई डी ए आप इस तरह से प्रोनाउंसिएशन करके इसको याद कर सकते हैं। K E D A, K E D A, आप देखे होंगे किताबी कीड़ा, यानी ये Vitamin के कीड़ा है, ठीक, ये आपका Vitamin का कीड़ा है, ठीक। तो आपका इस तरह से याद कर लीजिएगा कि कौन कौन आपका Vitamin फैट सोलूबल है, तो vitamin K E D A आपका फैट सोलूबल है, ठीक। आपका ये ट्रिक बन जाता है। एक बार फिर से आप देख लीजिए कि जो Vitamin फैट सोलूबल है वो आपका Vitamin के है, Vitamin ई है, Vitamin डी है और Vitamin ए है, ये आपका फैट सोलूबल है, ठीक। और Vitamin जो वाटर सोलूबल है तो केवल दो Vitamin है जो वाटर में सोलूबल होते हैं, कौन कौन? Vitamin बी और Vitamin सी, ठीक। ये दोनों Vitamin आपके वाटर में सोलूबल होते हैं, ठीक ना, पानी में डिजोल्व कर जाते हैं, कंप्लीटली मिक्स हो जाते हैं, ठीक, कंप्लीटली घुल जाते हैं। ये आपके Vitamin दो हैं, कौन कौन? Vitamin B and vitamin C, ये आपके वाटर सोलूबल है। कौन सोलूबल है? वाटर सोलूबल, आप इसे नोट कर लीजिए, ठीक। तो आपके Vitamin को दो भागों में बांटा गया है, कौन कौन? तो फैट सोलूबल और वाटर सोलूबल। फैट सोलूबल का कौन कौन Vitamin है? तो vitamin K, vitamin E, vitamin D और Vitamin ए, ठीक। और वाटर सोलूबल कौन कौन है? तो vitamin B and vitamin C आपके वाटर सोलूबल है। ये आपका Vitamin के बारे में कुछ क्लासिफिकेशन हो गया। नेक्स्ट पढ़ते हैं Vitamin. अब फैट सोलूबल के बारे में पढ़ेंगे। जो फैट सोलूबल वाला फैट सोलूबल के बारे में पढ़ेंगे। जो Vitamin के है इसको फाइलोक्विनोन के भी नाम से जाना जाता है, ठीक ना। पहले आपका Vitamin जो फैट सोलूबल है तो उसमें के ई डी ए है, तो इसमें पहले के के बारे में पढ़ेंगे। तो आपका जो के है Vitamin के, उसको फाइलोक्विनोन के बारे उसको फाइलोक्विनोन के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। आप कह सकते हैं साइंटिफिक नेम आपका फाइलोक्विनोन है, ठीक।
इसका जो मेन कारण है इसका हेल्प ब्लड क्लोटिंग, इसका जो मेन फंक्शन है हेल्प्स इन ब्लड क्लोटिंग, ये ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है। सपोज कीजिए कि किसी को इंजरी हो गया, ठीक ना, और उसका खून नहीं रुक रहा है, तो उसमें Vitamin के की कमी है। यदि आपका खून नहीं रुकेगा तो आपका पॉसिबल है कि आपका डेथ भी हो जाए, पॉसिबल क्या डेथ भी हो सकती है, ठीक ना। इसलिए आपका Vitamin के इंपॉर्टेंट है। और ये आपका फैट सोल्यूबल है, आप इसे याद कर लीजिएगा कि Vitamin के आपका फैट सोल्यूबल है, ठीक ना, Vitamin के आपका फैट सोल्यूबल है, ठीक ना। और इसको फाइलोक्विनोन के भी नाम से जानते हैं, इसे आप क्लास में भी क्लास में ही रिमेम्बर कर सकते हैं। Vitamin के आपका फैट सोल्यूबल है, इसको फाइलोक्विनोन के भी नाम से जानते हैं। ये पहला इसका मुख्य काम क्या है, ब्लड क्लोटिंग। Vitamin के, यदि किसी के शरीर में Vitamin के की कमी है और उसको कोई इंजरी हो जाए, ब्लीडिंग हो रहा है, तो उसका जो खून है वो बंद नहीं होगा, ठीक ना, बंद नहीं होगा। आप इसे याद कर लीजिए, इसका मुख्य कारण है ये, इसका मुख्य कारण है, ठीक है। तो इसका पहला कारण है ब्लड क्लॉटिंग फंक्शन, इसका पहला फंक्शन है ब्लड क्लॉटिंग में। दूसरा फंक्शन है maintenance health of the liver, ये आपका जो लीवर है इसका हेल्थ का ख्याल रखता है, हेल्थ, हेल्थ को बनाए रखता है, ठीक ना। तो इसका दूसरा फंक्शन हो गया, दूसरा कार्य हो गया मेंटेन, मेंटेन्स हेल्थ लीवर, ठीक ना। ये आपका लीवर का हेल्थ बनाए रखता है, ठीक। आपका पहला इसका का फंक्शन क्या था, हेल्प्स ब्लड क्लॉटिंग। दूसरा क्या था, maintain health of the liver, यानी जो लीवर का हेल्थ है वो आपको मेंटेन बनाए रखता है, मेंटेन किए रहता है, ठीक ना। तो आपका ये Vitamin के का एक छोटा सा डिस्क्रिप्टिव ब्रीफली आपका बारे में हो गया, ठीक। तो ये आपका Vitamin के है। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे Vitamin ई के बारे में। किसके बारे में, Vitamin ई के बारे में, ठीक। अब देखिए Vitamin ई को किस नाम से जाना जाता है, तो Vitamin ई का जो साइंटिफिक नेम है आपका टोकोफेरॉल है। क्या है, टोकोफेरॉल। आप इसे नोट कर लीजिए, टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल, ठीक। आप Vitamin ई को क्या किस नाम से जाना जाता है, टोकोफेरॉल। आप इसे नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है, इसको एक और नाम से जाना जाता है जो मैं यहां पर मेंशन नहीं किया हूं, लेकिन इसको एक और नाम से जाना जाता है, वो नाम है आपका ब्यूटी Vitamin. आप इसे नोट कर लीजिए, also known as beauty vitamin. इस Vitamin को एक और नाम से जाना जाता है जिसका नाम है ब्यूटी Vitamin, ठीक ना। आप इसे नोट कर लीजिए।
Vitamin E is also known as beauty vitamin. आप इसे नोट कर लीजिए, मैं एक बार और बोल देता हूं, vitamin E is also known as beauty vitamin. जैसे आप मेडिकल शॉप में जाएंगे ना तो आपको जैसे Vitamin ई की कमी रहेगी तो आपके जो चेहरे पर डलनेस आ जाएंगे, डार्क सर्कल आ जाएंगे, तो वहां पर आप जा, जाएंगे तो आपको एक रिकमेंडेशन करेगा, आप जैसे एक दवाई रिकमेंड करेगा, उस दवाई पर आप जैसे ध्यान से पढ़ेंगे तो लिखा रहेगा ब्यूटी Vitamin या Vitamin ई, ठीक ना। तो इस Vitamin ई को ब्यूटी Vitamin के भी नाम से जाना जाता है, ठीक। इसका साइंटिफिक नेम हो गया टोकोफेरॉल, और इसका एक और नाम से जाना जाता है जिसका नाम है ब्यूटी Vitamin, ठीक। तो आप इसे नोट कर लीजिए, beauty vitamin, vitamin E is also known as beauty vitamin, ठीक। ये ज्यादातर आप देखे होंगे लेडीज का, लेडीज में ये Vitamin ई की कमी होती है तो उनको ये Vitamin ई की गोली दिया जाता है, ठीक ना। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं, इसका सोर्स क्या है, यानी सोर्स यानी ये जो Vitamin है कहाँ से हमको मिलेगा, ये Vitamin जो है Vitamin ई कहाँ से मिलेगा। सोर्स यानी स्रोत, स्रोत यानी स्रोत यानी कहने का अर्थ कि ये चीज कहाँ से हमको मिलेगा। तो पहले पहला देखिए Vitamin ई के बारे में पढ़ रहे थे, तो ये जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं जैसे स्पिंच यानी पालक, कैबेज यानी पत्ता गोभी, इस तरह से जितने भी वेजिटेबल हैं इनमें ये Vitamin ई भरपूर मात्रा में पाई जाती है, ठीक ना। दूसरा होल व्हीट, होल व्हीट कहने का अर्थ होता है जैसे आप चना को फुलाकर खाते हैं ना, उसी तरीके से आप जब गेहूं को फुलाकर अगर खाइएगा, अंकुराकर उसको खाइएगा तो आप उसमें एम्पल मात्रा में, एकदम प्रचुर मात्रा में आपको Vitamin ई मिल जाएगा, ठीक। सीरियल, सीरियल यानी अनाज होता है, आप कोई भी अनाज ले लीजिए उसमें Vitamin ई मिलेगा। नट्स, नट्स में भी आपको Vitamin ई एकदम कम भरपूर मात्रा में मिलेगा, ठीक। तो आपको जो कौन कौन से सोर्स हैं इसके, तो ग्रीन लीफी वेजिटेबल एग्जाम्पल मैं आपको बता दिया, स्पिंच यानी पालक, कैबेज पत्ता गोभी में आपको बहुत सारे ऐसे ऐसे हैं जिनमें मिलेगा ये Vitamin ई। मैं वही लिखा हूं ग्रीन लीफी वेजिटेबल ताकि इसमें सब आ जाए, ठीक। होल व्हीट, होल व्हीट यानी आपको गेहूं में, गेहूं का जो आप उसे जो जब उसको भिगो कर रखिएगा तो उसमें आपको Vitamin ई का भरपूर मात्रा मिलेगा, ठीक। अब यहां पर है सीरियल, सीरियल्स में भी आपको मिलेंगे और नट्स में भी मिलेंगे, ठीक। कुछ ऐसे भी हैं जिनमें मिलते हैं जैसे स्प्राउट, स्प्राउट यानी होता है अकुरा हुआ चना या अकुरा हुआ कोई अनाज हो गया, उसमें Vitamin ई की भरपूर मात्रा होती है, ठीक। और एक और चीज है जिसमें मिलता है एग योल्क, एग योल्क कहने का अर्थ कि जो अंडे का पीला भाग होता है ना, उसमें Vitamin ई कम भरपूर मात्रा में पाई जाती है, ठीक ना।
तो आपके किस किस चीज में Vitamin ए मिलता है? तो आपको green leaves, vegetables, whole wheats, cereals and nuts में आपके भरपूर मात्रा में Vitamin मिलते हैं। साथ ही साथ आपको स्प्राउट्स, स्प्राउट्स यानी अंकुरा हुआ अनाज, अंकुरा हुआ अनाज, ठीक है ना। जैसे आप अनाज को पानी में डुबा डुबो कर आप होल नाइट के लिए, एक रात को लिए रख दीजिए, तो उसमें से कुछ व्हाइट व्हाइट निकल जाता है, यानी उसमें से व्हाइट उसके पौधे निकलते हैं, ठीक ना। अब उसको आप खाइए, जैसे आप चना खाते हैं ना, उस तरह से जैसे अंकुरा हुआ, तो उसी को बोला जाता है स्प्राउट्स, ठीक है। आप अभी ये गोल, ये जो एग योल्क है, इसमें भी आपको मिलता है Vitamin ई, ठीक। अब इसका काम क्या है, फंक्शन यानी इसका कार्य क्या है। ये शरीर में आगे शरीर में Vitamin ई की कमी हो जाए तो उससे क्या होता है, उसके अधिक मात्रा में पाया जाए तो उससे क्या होता है, ठीक ना। कुछ इस तरह से हम पढ़ेंगे इसको, ठीक। तो फंक्शन, फंक्शन यानी कार्य, ये Vitamin ई का क्या कार्य है ये हमको पढ़ेंगे इसमें, ठीक। Maintain normal condition of cell and tissue. पहले तो आप समझिए कि सेल्स जो है हमारे शरीर के ऊपरी भाग में है, अंदर भी है, लेकिन जैसे मैंने बोला कि Vitamin ई को ब्यूटी Vitamin के नाम से जानता है, जाना जाता है। ये नॉर्मल कंडीशन बनाए रखता है, ये सेल के नॉर्मल कंडीशन को बनाए रखता है। यदि आपके सेल शरीर पर जो सेल्स हैं वो मर जाएंगे तो आपके जो शरीर हैं काले पड़ जाएंगे, ठीक ना। और वो टिश्यू को भी नॉर्मल कंडीशन में बनाए रखता है, ठीक। तो आपका पहला काम हो गया इसका Vitamin ई का कि maintain normal condition of cell and tissue, ठीक। दूसरा है इसका, दूसरा कार्य है इसका, it also maintain healthy condition of skin है, ठीक ना। ये स्किन को हेल्दी बनाए रखता है, ठीक ना। Vitamin ई स्किन को हेल्दी बनाए रखता है, ठीक। इसका थर्ड फंक्शन है प्रोटेक्ट्स आरबीसी, ये आरबीसी को हमेशा प्रोटेक्ट करता है, रक्षा करता है, ठीक है। इसका जो फोर्थ काम है एंटीऑक्सीडेशन है, ये इसका जो फोर्थ काम है एंटीऑक्सीडेशन, ठीक। और ये साथ ही साथ Vitamin ई हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता भी है, ठीक। यानी हमारे जो रोग प्रतिरक्षा क्षमता है, जो रोग डिफेंस क्षमता है, ये इसको बढ़ाता है, ठीक। तो ये इसका ये कार्य हो गया, ठीक। अब इसके सिम्टम्स के बारे में देखते हैं। यदि हमारे शरीर में कमी हो जाए, सिम्टम्स ऑफ Deficiency, यानी शरीर Vitamin ई किसी के शरीर में कमी हो जाए तो कौन से रोग हो गए, क्या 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 कमी हो जाएगी शरीर में, क्या क्या विकार पैदा होंगे, उसके बारे में देखेंगे, ठीक। यदि कोई अभी जन्मा बच्चा में यानी इन्फेंट यानी नवजात शिशु में यदि Vitamin ई की कमी हो तो उसे हेमोलाइटिक एमनेसिया होता है। ये एक रोग का नाम है जिस जिसमें हेमोलाइटिक एमनेसिया, ठीक ना।
यानी खून की कमी हो जाती है, ठीक ना। नवजात बच्चों में खून की Vitamin ई अगर नहीं उसके शरीर में कमी हो जाए तो खून की कमी हो जाती है, ठीक। एडल्ट में आपको वीकनेस महसूस होने लगता है, एडल्ट में Vitamin ई के कमी से वीकनेस महसूस होने लगता है, ठीक। अब देखेंगे सिम्टम्स ऑफ एक्सेस, यानी शरीर, अगर शरीर में Vitamin ए ज्यादा मात्रा में हो जाए तो क्या होगा, लो थायरोक्सिन लेवल, जो शॉर्ट कौन कौन से होते हैं इसके बारे में, इसलिए इसको हम जो Vitamin ए पर उसका कंप्लीट वीडियो होगा, Vitamin बी पर भी कंप्लीट डिटेल वीडियो होगा, इस तरह से आप वहां पर देख सकते हैं। इसमें हम दो तीन वीडियो में इतना बता देंगे कि आपको एग्जाम निकल जाएगा, ठीक। तो एक्सेस के होता है लो थायरोक्सिन लेवल, ठीक ना, थायरोक्सिन लेवल। नेक्स्ट होता है, यदि आप देखेंगे तो Vitamin ई के कमी से फर्टिलिटी डिजीज होता है। फर्टिलिटी डिजीज आप मालूम है रिप्रोडक्शन से संबंधित ये डिजीज है ना, तो उससे ये, ये रोग उत्पन्न हो जाता है। तो ये एक हेडेज भी उत्पन्न करता है, हेडेज जैसे डिजीनेस है ना, डिजीनेस यानी धुंधलापन भी होता है। आप चल रहे हैं आपके सामने अंधेरा छा जाता है, ठीक। फॉटिग्यू भी होता है, फॉटिग्यू में आपको मालूम होना चाहिए कि फॉटिग्यू यानी क्या होता है, शरीर पर लंबी लंबी लाइनें हो जाती हैं उजली उजली, ठीक। नेक्स्ट है, नेक्स्ट इसका एक्सेस के कारण रोग होता है स्टमक डिकम्फर्ट है, ठीक। आपके पेट में हलचल हो, डिस्कम्फर्ट यानी हलचल, माने बोल सकते हैं कि पेट स्टेबल नहीं रहता है, ठीक। पुअर एपेटाइटिस, ये आपके Vitamin ई के एक्सेस होने से ये आपके रोग होते हैं, ठीक। नेक्स्ट वीडियो में Vitamin डी और Vitamin ए के बारे में पढ़ेंगे। सो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।